टेस्ट जिस बजेट में मिल रहा है वो बहतरीन है तो भाई आज मैं आपको लेकर आओ पटना में एक ऐसे नाश्टे की दुकान पे जहां पे लंबी लाइन लगा कर लोग नाश्टे का इंतिजार करते हैं चले चलके इसको टेस्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या खासे थे यहां के नाश्टे में यहां पे प्लेटे लगाई जा रही है अचने और कचोड़ी की यह कचोड़ी इधर गर्मा गरम कचोड़ी निकल भी रहा है और लोग आते है और खाते हैं सुबह के नास्तामें braini लोग इसको घाने कप्सम करते हैं चहप कहाँ पर किगा अठी करने कलो शाफिश लिपटे यह एक्रवाथ यह अदा संह.. जन्रीड करते हैं धषु मेरा इसर अपी अदा है प्लिटे auta? कैसा लगड़ा है टेश बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है रेगुलर खाते हैं रोज खाते हैं मतलब मुस्ट अब टू और त्री डेज में मैं एक बार खाई लेता हूँ यह वाई आलो और चना की सब्जी जो आपको लिट्टी के साथ यहां पर मेलेगी सब्तू के स्ट क्या रहाता है एक प्लेट का एक प्लेट का दो तिस लिट्टी चाना चौविस रिगागा और टाइमिंग क्या रहती है अगर साथ वे सब्सक्राइब शाम तक लगाते हैं लगाता है लोकेशन जा दिजिए यह विद्यपति मार्ग है तरह मंदल के पास ही हम हो है गोलंबर देखेशन निए लगाता है तो चड़िए अपने लिए प्लेट लगाते हैं यहां का टेस्ट कैसा है तो यहां पर देख सकते हैं फुल फ्लेट लगाई जारी ही जिसमें दो लिट्टी आगे इसको टुक्रे में तोर दिया गया है और उसके उपर आ यह यह आलू चने की साला और थोड़ी से प्याज और दो फ्राइ की हुई हरी मिर्च और साथ में आ गया यह अपना चम्मच तबाई यह आ गया अपने पास आलू चने की सब्जी और लिट्टी की प्लेट सुबह के नास्ता में लोग यहां पर काफी पसिन करते हैं इसको यह लिट्टी है दो लि में यह आगे वाई पहला वाई लिट्टी एकदम ही खास्ता है और चने की और आलूक जो सब्जी है वह भी काफी कमाल का दिखने में अलाकि वह ऐसा नहीं लग रहा है कि टेस्टी होगा लेकिन खाने में काफी जाए टेस्टी है अभी देखें वह स्लोट उतरा था देल या रिफाइन है अच्छा रिफाइन है